हेलो गाइस कैसे आप सोब और आज इस वीड़ी आप सबीगा बहुत-बहुत सवागत है तो भाई आज फैले ले आई-पैड प्रो M1 तुमारे भाई ने परचेस कर लिया है और इससे बहले मेरे पास आई-पैड एयर था फोर जनेरेशन वाला ये रहा तो यार आई-पैड क मैं काफी जड़ा ऐसे फैन सा कहलो हूं मेरे को आई-पैड काफी पसल आते हैं हलाकि मैं इस जादे यूज नहीं करता हूं तो आज मैंने फैनली पहली बार आई-पैड प्रो परचेस कर लिया क्योंकि यार इसके अंदर M1 चिप है जो कि आपल का अपना निया वाला सिलिक तो यह हमारा भाई आई-पैड प्रो का बॉक्स सामरे की तरफ में आप लोग देख सकतो हो एक आई-पैड का फ्रंट लुक दे रहा है हमार को और फ्रंट लुक के अंदर एक वाल पेपर है और आई-पैड की आउट-लाइनिंग्स है पूरी-पूरी तो यह कावी सही और इसको फटावट से कर लेते हैं सतर हजार उपए हमारे गई किडिनी तो हमारी चली गई है पट कोई नहीं मज़े भी तो लेने हैं इसकी ओपन कर लेते हैं लिड ओपन करते के साथ ही भाई हमारा आई-पैड प्रो हमार को दिख जाता है उपर की साइड में रखा हुआ और भाई पहली बार मैं इसको होल्ड कर रहा हूँ और मेरे को लिटरली बता रहा हूँ ये थोड़ा जादा हेवी लग रहा है आई-पैड एर के मुकाबले बट लुक अट दे बैक गाईज ओ-एमजी लिटरली यार ये रहा काफी लोगा प्यार है मेरा भी यार हमेशा से सपने थे आई-पैट के एप्ल प्रोड़क्त के तो मैंने वह पूरे कहते तो आप भी मैनद कर आपके भी सपने पूरे होंगे तो यह देखो कितना ज्यादा प्यारा लग रहा है इसको सब्सक्राइब और एपल लेकिन नकली बाट को लेकिन नकली इसके इंदर 20 वाट का चार्जर देख में मलता है एपल की तरफ से बाई जब मैंने अपना आइफोन 12 प्रो मैक्स लिया था यह बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसके साथ कोई चार्जर आता नहीं और मेरे पास आई-पैड पहले से था तो इसका चार्जर मैंने मस तरीके से यूज करा तो यह वा बारी है 468 ग्राम्स का आई-पैड प्रो है 458 ग्राम्स का आई-पैड एर है तो भाई अब आ गया है टाइम हमारे आई-पैड की रैपिंग उतारने का तो यह हमारे सतर हजार रुपे गए मज़े में ओके वह भाई अरुक्स रेली अमेजिंग यार अगर देखा जाए AME Ipad के साथ कौन सा जाधा बढ़िया लग रहा है मेरे को बताओ भाई जाधा बढ़िया कौन सा लग रहा है कौन सा लग रहा है यह वाला आभात यह तो sack आ त्ये वह एक शौDnın हमिलता हूं और थोड़ा experience शेयर करूँगा फिर थोड़ा बहुत यूज करने के बाद इसको So यार मैं भी इस iPad Pro को करीब 10 minutes से यूज कर रहा हूँ And मेरे को जाधा time ने लगा इसके अंदर check करने में कि क्या क्या चीज़े improved और क्या क्या चीज़े better होती है आइपड प्रो में और क्यों हम लोग एक्स्ट्रा पैसा देते हैं iPad Air के उपर तो iPad Pro के अंदर जो सबसे पहली major चीज मुझे दिखी वो है इसका design तो यहाँ पर आप लोग को लगेगा design तो सेम है like display size भी सेम है लेकिन नहीं तो यहाँ पर आइपड प्रो 11 इंचीज है इसके अंदर M1 चिप के साथ सथ जो डिस्पले दी गई है वो भी amazing है इसमें वहाली mini LED डिस्पले नहीं है लेकिन आइपस रेटिना पैनल इसमें दिया गया है वो काफी ज़्यादा मेरे को 120 हर्ट सपोर्ट करता है जिस वैसे डिस्पले के स्क्रोलिंग तो इतनी ज्यादा स्मूध है जिस आप देख सब्सक्राइब कर रहा हूं उसे मखन वाली फील आती है वाई काफी तरड़ा लगता है एं पहली बार मेरे को वह एपल प्रोड़क के लिए 75 प्रशंट की बैट पीछे की साइड में देखते हैं इसके अंदर तो इसके अंदर लाइडर वाले सीन डिटेक्शन वाले और 3D अनिमेशन वाले और यहां पर साथ सब्सक्राइब एक नॉर्मल कैमरा यह रहे हैं तो यहां पर जो कैमरा कॉलिटी है मेरे को अच्छे लेगी देन अगर सामने बात करूंते हैं और फेस इडी बहुत ही ज़्यादा फास्ट है और इवन जो बटन थे नो काफी जादा अच्छे फील हो तो काफी टैक्टाइल है प्रेस करने में काफी अच्छा लगा मुझे वो चीज और उसके साथ भाई देखो यहां पेस में हमार को कॉड्ट स्पीक और इसकी जो स्पीकर के अंदर से बेस आरी है ना वो अन बिलीवेबल है मला मेरको ऐसे बरोजा ही नहीं हो रहा है इसने आप अच्छा वाइबरेशन सा हो रहा है लैक एक होता है अजीव सा वाइबरेशन एक होता है कि आपको काफी बेस फील हो रहा है उसमें बेस फील हो परफ्वार्मेंस के मामले मैं एक चीज नोट्स करिया है मैंने ऐप एट चला है मैं आप आइपड आइपड चला है मैंने इक सारे चला लिए एड आज तक बाइव आई-पड के उपर कभी भी लैग नोटिस नहीं करा किसी भी काम के अंदर गेमिंग अंदर हाश्लाई अगर A14 चिप में दी इसमें तक लाग कोई ऐसा नहीं था अब हमारे पास iPad Pro आ गया है M1 चिप के साथ और मुझे पूरा-पूरा वरुसा है भाई इसके अंदर लाग नहीं होगा अब भी इसके अंदर एक बहुत ही सही चीज लगी मेरेको सामने में जो camera लगा है true depth वाला बाराव ह उसके अंदर आप लोग को एक बहुत ही जादा बढ़िया colors लेकम मिलते हैं so जैसे में बतार था इसके जो front camera वे एक बड़ा तगड़ा फीचर हो है center stage and यह लिटरली मूफ करता है आपके साथ इसके जो AI वो ट्रैक करता है मारे face को and अगर आप कोई call wall लेरो जूम के उपर आप लोग के साथ यह मूफ करता है and literally यह बहुत अमेजिंग फीचर है like यार इतना से camera के अंदर यह करा है Apple यार के देखो में कौने में गुजगया है यह देखो यह देखो like भाई यह चीज बहुत ही तगड़ी लगी मेरे को like ऐसा लग रहा है मेरे उपर इसा मिलता है आपको and काफी लोग लेते हैं media watching consumption के लिए तो देखो अगर आप iPad Pro ले रहे हो तो इसके ने जो पावर आप लोगो मिल रही है जो आपको एक overall सब चीज़े मिल रही है यह एक तरीके से मैं कह सकता हूँ overall on the go वाला आपको computer है काफी timer सा हो था कि आप लोग कितना भा आप टॉप की ज़रूत पड़ती और वह मैं iPhone से नहीं कर सकता था तो मेरा iPad Pro हो गया iPad OS की वज़े से और अब मैं iPad Pro यूज़ करूंगो इस चीज़ के लिए तो iPad Pro जादा बेटर रहेगा क्योंकि इसके जादा बेटर प्रोसेसर है बेटर स्क्रीन है तो यह थी अन्बॉक्स सब्सक्राइब करेंगे सब को जल्द आप लोगों को पताएंगे कौन सा इपट बेस्ट है तो यही थी आज कीडियों कर आप लोगों पस लाइगे तो डेफिनिल लाइक को चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मैं मिलता हूं नेक्स लेड़ों के इंदर ओकी गाईस बबाए झाल